Hello everyone, welcome back to the channel. Today we are going to the discuss very important topic uh, daily use, uses sentences. बहुत ही ज़्यादा हम नॉर्मल और इम्पोर्टेंट सेंटेंस जो कि आप डेली यूज़ कर सकें वो डिस्कस करेंगे। ये इंग्लिश कन्वर्सेशन का फर्स्ट चैप्टर है। ग्रामर का अलग हम करेंगे और कन्वर्सेशन का अलग करेंगे। तो उसके अंदर हम देखेंगे कि किस तरीके से एक एक करके स्टेप बाय स्टेप आप आगे बढ़ सकें ताकि आपकी जो कन्वर्सेशन की जो नॉर्मल सेंटेंसेस में कहीं स्टक होते हैं तो वो ना हो। आपको ग्रामर का जो स्टार्टिंग लेवल है वो अलग करेंगे और कन्वर्सेशन का अलग। तो हम फर्स्ट जो आज का जो हमारा लेसन है बहुत ही सिंपल है, नॉर्मल से सेंटेंसेस हैं जो आप डेली यूजेस में बोल सकते हैं, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपने आप से पहले से प्रैक्टिस करें और फिर नॉर्मल अपने फ्रेंड सर्कल में अपने टीचर्स के साथ इसको कन्वर्सेशन में लेकर आएँ। और ये जूनियर सीनियर सभी स्टूडेंट्स कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी इसको स्टार्ट कर सकता है। फर्स्ट है हाउ आर यू, आप कैसे हैं। ठीक है, नॉर्मल है ये, आप किसी से भी नॉर्मली पूछ सकते हो हाउ आर यू. तो यू क्या है, तुम। जब हम किसी से सामने वाले से बात करते हैं तो हम आप करके बात करेंगे, तो हम उसको आप या तुम जो भी बोलेंगे यू लगाएंगे, हाउ आर यू. नेक्स्ट है I am fine thank you. कई बार आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है तो आप बोल दीजिए, नहीं तो जो अनदर पर्सन है वो आंसर देगा मैं ठीक हूँ धन्यवाद। व्हाट इज़ योर नेम, आपका नेम क्या है, नॉर्मल क्वेश्चन है। माय नेम इज़, तो आप अपना आंसर दे सकते हैं उसमें। प्लीज़ हेल्प मी, कई बार बहुत सारी चीज़ें ज़रूरत पड़ती हैं, आपको अपनी पेन चाहिए, पेंसिल चाहिए, या कोई कहीं पे कोई क्वेश्चन है जो सॉल्व करना है, स्टूडेंट्स हैं तो एज ए स्टूडेंट आप बोल सकते हैं प्लीज़ हेल्प मी, या कोई भी हेल्प की कोई ज़रूरत हो तो। Where is the classroom, classroom कहाँ है, वेयर मीन्स कहाँ, where is the classroom, class कहाँ है। I forget my homework, mostly बच्चों का जो ये सेंटेंस है बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल है, उनको अपना होमवर्क भूलना ही होता है कई बार। तो आप नॉर्मल अपने टीचर से बोल सकते हैं आई फॉरगॉट, यहाँ पे वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, आई फॉरगॉट माई होमवर्क, मैं अपना होमवर्क भूल गया। हो सकता है आप अपनी नोटबुक भूल गए, एसएसटी की कोई बुक भूल गए। कई बार मैम बोलती हैं कि चलो भी अपनी एसएसटी की नोटबुक निकालो या बुक निकालो, तो आप क्या बोलोगे, I forgot my homework notebook, या फिर बोल सकते हैं होमवर्क नोटबुक, या फिर बोलेंगे कि I forgot my SST book. जो भी आप भूल गए हैं नॉर्मली उसका नाम यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं। आई नीडेड अ पेंसिल, आपको पेंसिल चाहिए या शार्पनर चाहिए या व्हाटएवर, जो भी आप पेंसिल की जगह यूज़ करके सेंटेंसेस बना सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। Can I borrow your book, क्या मैं आपकी बुक ले सकता हूँ। ये नॉर्मल है, कोई भी चीज़ आपको लेनी है अपने फ्रेंड से तो नॉर्मल क्वेश्चन पूछ सकते हैं। When is the next exam, next exam कब है।
Do you understand, क्या तुम समझ रहे हो? ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा यूज़ होता है जब हम किसी को एक्सप्लेन कर रहे हैं। डू यू अंडरस्टैंड, आपको, आपको समझ आया, आप समझ रहे हैं। नॉर्मली क्वेश्चन है और ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। आई डिडंट अंडरस्टैंड, मुझे समझ नहीं आया। तो नॉर्मल है, जब आपको समझ आ, जब आप किसी से पूछ रहे हैं डू यू अंडरस्टैंड, तो आप नॉर्मल पूछेंगे कि आपको समझ आया, समझ आता है तो बोल दीजिए यस आई अंडरस्टैंड, और नहीं समझ आया तो आई डिडंट अंडरस्टैंड, मुझे समझ नहीं आया। Please repeat it, repeated it, इसे रिपीट कर दीजिए, repeat it. I have complete, completed my homework, मैंने अपना होमवर्क क्या कर लिया है, कंप्लीट कर लिया है। तो आप बोलेंगे I have completed my homework. Where are you going, आप कहाँ जा रहे हैं। कई बार जैसे फ्रेंड्स होते हैं, क्लास से बाहर जाना है या कहीं भी व्हाटएवर, जब मार्केट जाना है या किसी से पूछना है नॉर्मल क्वेश्चन, तो आप बोलेंगे where are you going. I am going to the library. चाहे लाइब्रेरी स्कूल में है तो ऑब्वियसली लाइब्रेरी जाएंगे, घर में है तो मार्केट जा रहे हैं या कहीं भी जा रहे हैं। मे आई कम इन, अंदर आने के लिए आप मे आई कम इन बोलेंगे, क्योंकि अपने से जो सीनियर हैं आप उसके लिए, अ, रिस्पेक्ट पे करेंगे, तो may I come in. Please listen carefully, कई बार होता है कि हम कोई चीज़ बोलते हैं तो उसके लिए हम बोलेंगे प्लीज़ लिसन केयरफुली, ध्यान से सुनिए। व्हाट टाइम इज़ इट, क्या टाइम है, ये तो मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन है बच्चों का। जैसे ही हर पाँच मिनट में, हर पंद्रह मिनट में, हर बीस मिनट में मोस्ट, अ, प्रोबेबली कई बार एक ऐसे वो होता है जैसे बच्चों का फ्री पीरियड है या फिर ऐसी नॉर्मली पूछ लेते हैं क्या टाइम हो रहा है, जैसे अभी छुट्टी का टाइम होने ही वाला होता है, लास्ट टाइम में डिस्पर्सल के टाइम पे बच्चे पूछते हैं ना कि टाइम क्या है, कितना टाइम रह गया, कितना टाइम है, तो व्हाट टाइम इज़ इट आप सिंपली पूछ सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। I need help with this topic, अगर आपको कोई टॉपिक, टॉपिक समझ नहीं आ रहा है तो इसमें आप अपने चाहे टीचर्स की हेल्प के लिए या अपने फ्रेंड से डिस्कस कर सकते हैं। I need help with this topic, मुझे इस विषय में आपकी मदद चाहिए। हु इज़ एब्सेंट टुडे, कौन एब्सेंट है, टीचर पूछ ही लेती है who is absent today. Can you explain this, क्या आप मुझे समझा सकते हैं। What's the answer to this question, इस answer, what's the answer to this question, इस, अ, क्वेश्चन के लिए आंसर क्या होगा, इस पर्सन का उत्तर क्या होगा। तो नॉर्मल आप कई बार ये क्वेश्चन यूज़ कर ही सकते हैं। आई एम फीलिंग स्लीपी, मुझे नींद आ रही है। डोंट टॉक इन क्लास, ये तो नॉर्मल मैम हर किसी बच्चे को ही बोलती हैं, don't talk, don't walk, don't run. तो डोंट लगा के आप बहुत सारे क्वेश्चन बोल सकते हैं। Don't, uh, speak, uh, don't, uh, talk with your friend, don't argue with me. Don't लगा के अगर आपको डोंट का मतलब ये अगर आपको कुछ काम नहीं करना मत करो, सिंपल है मत करो। तो डोंट है जो आपको किसी काम को करने के लिए मना करना है, उसको मत करो। Don't talk in class.
Don't go there, वहाँ मत जाओ। लाइक this आप बहुत सारे डोंट यूज़ करके तो आप नॉर्मली बहुत सारे क्वेश्चंस बना सकते हैं। What is the homework for today, आज का होमवर्क क्या है? नॉर्मल क्वेश्चन है, मैनी टाइम्स आप अपने स्टूडेंट से या किसी से पूछ सकते हो। प्लीज़ बी क्वाइट, चुप रह हो जाओ, चुप रहो, ये तो आपने कितना ही यूज़ करते हैं, देखते हैं। लेट्स वर्क टुगेदर, चलो साथ में काम करते हैं। And when is the project due, project कब तक जमा करना है। I don't know the answer, मुझे उत्तर नहीं आता। Please give me your notebook, मुझे अपनी कॉपी दे दीजिए। आर यू रेडी, क्या तुम तैयार हो। What are we learning today, आज हम क्या सीख रहे हैं। प्लीज़ स्पीक स्लोली, धीरे बोलिए, ये तो आप लाइब्रेरी में सुनते ही होंगे। प्लीज़ स्पीक स्लोली, क्लास में मैम बोलती होंगी please keep quiet. May I go to the rest room, कहीं जैसे वॉशरूम में जाना है तो आप उसके लिए बोल सकते हो, बोल सकते हैं। How much time is left, तो कितना टाइम बचा है। How much time is left, ये तो आप ऐसा कोई दिन नहीं जाता जो स्टूडेंट यूज़ नहीं करते हैं। How much time is left. Can you lend me a pen, क्या आप मुझे पेन दे सकते हैं। I have a question, मेरे पास एक क्वेश्चन है। I am feeling hungry, मुझे बहुत भूख लग रही है। Let's talk a short break, चलो एक छोटा ब्रेक लेते हैं। Let's take a short break. Are you done with your work, क्या तुमने अपना काम कर लिया है। What did the teacher say, teacher ने क्या कहा। I need to study for the test, मुझे परीक्षा के लिए पढ़ाई करनी है। दिस सब्जेक्ट इज़ डिफ़िकल्ट, ये सब्जेक्ट तो बहुत कठिन है। Can you guide me with this topic, क्या मुझे इस विषय में मेरी मदद कर सकते हैं। Where is the science lab, science lab कहाँ है। I like this class, मुझे क्लास बहुत पसंद है। This is my favourite subject, ये मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है। Can we discuss this later, क्या इसे हम बाद में डिस्कस कर सकते हैं। Please please wait for me, मेरे लिए इंतज़ार करो। Who is the class monitor, class का मॉनिटर कौन है। I am preparing for the exam, मैं परीक्षा के लिए तैयारी कर रहा हूँ। Let's review the notes, चलो नोट्स को दोहराते हैं। Where is the computer lab, computer lab कहाँ है। प्लीज़ सिट डाउन, प्लीज़ यहाँ बैठ जाइए, कृपा करके बैठ जाइए। डोंट बी लेट, देर मत करो। How was your weekend, आपका वीकेंड कैसा था। How was your day, how was your test. बहुत सारे आप एक ही सेंटेंस से हमेशा ध्यान रखना स्टूडेंट्स, बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, बहुत सारे, बस आपको ज़रूरत है प्रैक्टिस करने की, सोचने की। And are we having a test today, क्या आज हमारी परीक्षा है। And this answer is correct, ये उत्तर सही है।
एंड फिर नेक्स्ट है I will see you tomorrow मैं तुम्हें कल मिलूँगा। तो ये वाले क्वेश्चंस हैं, अगर आप इस तरीके से प्रैक्टिस करेंगे, आप इजीली बहुत सारे questions daily to daily words sentences आपके माइंड में क्या होंगे फ़ीड होंगे, जिससे कि आप किसी से नॉर्मली आपको पता भी नहीं चलेगा। आप एटलीस्ट अगर वन मिनट टू मिनट इनको रीड भी कर लेंगे ना डेली डेली अगर रीड करेंगे तो ये माइंड के अंदर फ़ीड हो जाएँगे और आप अपने आप ऑटोमेटिकली यूज़ करना शुरू कर देंगे। एटलीस्ट आप एक या दो बार इसको रीड कर लीजिए और कंटिन्यू जो लेसन हैं वो सारे चैप्टर लेकिन पढ़ लीजिए। जैसे लेसन अभी हम फ़र्स्ट है, फिर इसके बाद कन्वर्सेशन का चैप्टर टू, फिर उसके बाद थर्ड, ऐसे ही मोस्ट जितने भी आपके टॉपिक है सारे कवर हो जाएँगे। और कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये लेसन अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you thank you so much. Keep watching, keep learning.